अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो अयर्याणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहूणम्। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोघ प्रक्षालित सकल भूतल मल कलंका मुनि विरूपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञान तिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः।
सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मनः प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूलग्रंथकर्तारे श्री सर्वज्ञ देवास्तदुत्तरग्रंथकर्तारे श्री गणधर देवा प्रतिगणधर देवास्तेषां वचनानुसारमासाद्य आचार्य श्री कुंद कुंदामनाय आचार्य सूर्यसागरेण विरचितं श्रोतारे सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदात्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनम। संयम प्रकाश नाम का यह ग्रंथ हमारे सामने विराजमान है। विविध प्रकार के प्रकरण यहाँ लिखे जा रहे थे और अलग-अलग प्रकार से उन सब प्रकरणों को यहाँ स्पष्ट किया जा रहा था। एक एक प्रकरण बिल्कुल इंडिपेंडेंट हैं, स्वतंत्र हैं। कितने ही विषयों के संदर्भ में विगत दिनों में हमने आप लोगों के बीच में चर्चाएं की है। बहुत तरह की बातें हो गई, संवतों के संदर्भ में चर्चा हो गई, कल्याणकों के संदर्भ में चर्चा हो गई, चंद्रगुप्त मौर्य के सोलह स्वप्नों के बारे में चर्चा हो गई, शिथिलाचार के ऊपर इन्होंने चोट मार दी, वनस्पति वगैरह, उनके पृथ्वी कायिक आदि चार चार प्रकार के भेद वगैरह, इन सब की काफ़ी काफ़ी बातें यहाँ हो चुकी है। और आज एक बहुत महत्वपूर्ण प्रकरण के बारे में हम आपके बीच में चर्चा करने जा रहे हैं। विषय है चौका शुद्धि। चौका क्या होता है? अरे चौका, चौका तो हमने सुना है, चौका सुन रखा है पंडित जी हमने, चौका सुना है कि कहाँ सुना है आपने चौका? कि वो क्रिकेट मैच में, क्रिकेट मैच में भी चौका शब्द आता है। अरे क्रिकेट मैच में जो चौके की चर्चा आती है उस चौके की यहाँ चर्चा नहीं है, क्योंकि क्रिकेट मैच वाला चौका, यहाँ वैसे तो चौके का मतलब तो वही है अर्थ, यदि भाव निकालेंगे ना सुनील जी भाई साहब मुरार से, यदि भाव निकालेंगे तो वही है। चौका माने होता है बाउंड्री, चौका माने होता है मर्यादा। अब ये आहार का चौका है और वो खेल का चौका है। चौका बाउंड्री, तो बाउंड्री क्रॉस हो गई तो बोले चौका हो गया। और यहाँ हम ये कह रहे हैं, इसी तरह से हमने यहाँ भोजन संबंधी, भोजन बनाने संबंधी जो मर्यादा बना दी, जो मर्यादा बांध दी, जो सीमा रेखा खींच दी, उसका नाम भी क्या है? चौका। देखिए पेज नंबर 297 से अपन इस चर्चा को बढ़ा रहे हैं चौका शुद्धि के संदर्भ में। चौका माने भोजनालय संबंधी विचार क्या-क्या होने चाहिए, भोजनालय के संदर्भ में क्या-क्या विचार होने चाहिए, सावधानियां होनी चाहिए। वर्तमान में चौके के संबंध में बहुत गड़बड़ी फैली हुई है।
अरे ये सूर्य सागर जी महाराज साहब हैं, ये जो लिखते हैं बड़ी गजब की बात करते हैं। ये कह रहे हैं वर्तमान में बहुत बड़ी गड़बड़ी फैली हुई है ये चौके के संबंध में। शायद उस समय में भी कुछ गड़बड़ियां दिखाई दी होंगी उनको। शुद्धा शुद्धि का वास्तविक ज्ञान न होने से बहुतों ने तो चौके की शुद्धता के विचार को ही उड़ा दिया। लो, बहुत सारे लोगों ने तो उड़ा दिया। अरे क्या है, अरे क्या फर्क पड़ता है, भोजन ही तो है, क्या शुद्धता शुद्धता देखते हो, क्या देखते हो। तो बहुत सारे लोगों ने तो उड़ा दिया और बहुतों ने अनावश्यक पोंगापंथी अपना रखी है। लो, बहुतों ने तो शुद्धता को ही उड़ा दिया और बहुतों ने शुद्धता के नाम पर अनावश्यक, या आवश्यक शब्द लिखा है, अनावश्यक होना चाहिए, मैं बिना मतलब की, बिना मतलब की पोंगापंथी अपना रखी है। चौके के नाम पर न मालूम क्या क्या करते हैं, चौके के नाम पर न मालूम क्या क्या ढोंग डपोसले होते हैं। और चौका चौका चौका, अरे चौका माने क्या हो गया, चौका है तो। तो दोनों ही तरह के लोगों को बैलेंस होना चाहिए। माने मुझे कभी-कभी लगता है कि महाराज साहब कितना बैलेंस रख करके सोचते थे। यहाँ आवश्यक शब्द छप गया है, आप उसे अनावश्यक में परिवर्तित कर लीजिए। आवश्यक शब्द नहीं होना चाहिए, अनावश्यक होना चाहिए। माने अनावश्यक और पोंगापंथी कैसे शब्द दिए बोलो आप। पोंगापंथी जानते हैं आप कौन पोंगापंथी क्या होता है? पोंगापंथी माने होता है ढोंग। क्या धर्म के नाम पर किया, किया जाने वाला क्रियाकांड वो कहलाता है पोंगापंथी। धर्म नहीं है, पोंगा पंडित कहते हैं ना, जैसे ऐसे शब्द आपने कई बार सुने होंगे। ये धर्म के नाम पर ये अनावश्यक पोंगापंथी, चौके के नाम पर ऐसा हो गया, ये इसके टच कर गया, ये ऐसा छूना नहीं चाहिए, इसका ये ऐसा होना चाहिए, इसका ऐसा होना चाहिए। अरे क्या क्या कर रहे हो तुम यार, अति मत कीजिए, इतनी ही मर्यादा कीजिए जितनी मर्यादा आवश्यक हो। व्यर्थ के आडंबरों से भी लोग चौके की बात को बकवाद ही समझने लगे हैं, लग गए हैं। माने जब बहुत ज़्यादा व्यर्थ की बातें हो गई चौके के नाम पर, अनावश्यक बातें होने लग गई, तो भी लोग उसको व्यर्थ ही समझने लगे, बेकार की बातें समझने लगे। एक बात मैं यहाँ ज़रूर कहना चाहता हूँ, चूँकि यहाँ चौके की चर्चा चल रही है और बहुत सारे सादर में हमारे लोग जो सुन रहे हैं उनको कहना चाहता हूँ, चौके का अर्थ मुनिराजों के लिए लगाया जाने वाला चौका ही नहीं है। चौके के का अर्थ ऐसा समझना आपकी किचन, क्या चौका माने किचन, देखो शब्द भी ऐसा ही होना चाहिए। चौका विचार, जब अपन कहते हैं ना चौके के बारे में विचार, तो लोग ऐसा समझते हैं चौके के बारे में विचार तो वो करें भाई साहब जो लोग चौका लगाते हो महाराज का। चौका, हम तो चौका लगाते ही नहीं है, हम तो चौका लगाते ही नहीं है। तुम चौका नहीं लगाते तो क्या करते हो, जीरो पे आउट हो जाते हो। अरे चौका तो सबके लगता है क्या, इसलिए चौका मने किचन, चौका मने रसोई घर, क्या चौका मने जहां भोजन बनता है, जहां भोजन बनाया जाता है उसे चौका कहते हैं। आपके घर में भोजन बनता है कि नहीं बनता है? हाँ, ये बात अलग है कि आजकल लोगों को, मतलब महिलाओं को भी आजकल जब मैं बड़े-बड़े मेट्रो सिटीज़ में देखता हूँ तो भोजन बनाना, किचन में काम करना, ये सब कम पसंद है और रेडीमेड ज़्यादा पसंद है। रेडीमेड का ज़माना है, ऑर्डर कर दो। अब वो किस किस पे ऑर्डर हो जाते हैं ये आप लोग ज़्यादा जानते हैं। नहीं, ओ एल एक्स पर तो बेचा जाता है, ये क्या स्विगी और न मालूम क्या क्या ऐसे जो होते हैं ना, ऑर्डर कर दो साहब इनको, अरे ऑर्डर कर दिया बस वहाँ से आ जाएगा, पिज्ज़ा आ जाएगा वहाँ से, बर्गर आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा, कुछ नहीं, बस कुछ नहीं है। स्विगी है, स्विगी तो बोला मैंने शब्द शायद, उस पर ऑर्डर कर दो, ऑनलाइन ऑर्डर कर दो बस फटाफट। जोमोटो, जोमाटो है, न मालूम क्या क्या है। देखो ये नाम मैंने तो शायद पहली बार ही सुना है, जोमाटो क्या होता है ये बच्चे लोग जानते होंगे। मैंने क्या क्या करते हैं लोग, कुछ नहीं यार, कौन बनाएगा, किसके यहाँ चौका। विदेशों में भी यही हाल है। क्या रसोई को चौका ही बोलते हैं, बोलते थे सब लोग। आज भी चौका शब्द का प्रयोग पुराने लोग करते ही हैं। किचन तो इंग्लिश वर्ड हो गया है, लेकिन चौका, अब उस चौके में क्या-क्या सावधानियां होनी चाहिए, इसका मतलब किचन संबंधी सावधानी की चर्चा चल रही है। सबके घर में किचन है, किचन तो सबके घर में है भाई साहब। क्या आप कोई भी घर हो, बिना किचन वाला तो घर होगा ही नहीं किसी का भी। देखिए कह रहे हैं व्यर्थ के आडंबरों से भी लोग चौके की बात को बकवाद ही समझने लग गए हैं। ठीक यह है कि हम शुद्धाशुद्धि का सही विचार करें और शास्त्रानुकूल आचरण करें। बस सही विचार कीजिए शुद्धाशुद्धि के बारे में और शास्त्रों के अनुकूल आचरण करें। चौके से स्वास्थ्य का घनिष्ठ संबंध है और शास्त्रों में स्वास्थ्य की दृष्टि को रखते हुए पूर्ण विचार किया गया है। अरे जैन चौका जहां होगा वहां बराबर स्वास्थ्य की दृष्टि को भी ध्यान में रखा जाएगा, उसके अनुकूल आचरण करना प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है। यहाँ संक्षिप्त सा विवेचन किया जा रहा है, माने प्रत्येक व्यक्ति का यह कर्तव्य बनता है कि चौके के बारे में वो विचार करे। चौका कहाँ होना चाहिए, किचन कहाँ होनी चाहिए, द्रव्य क्षेत्र काल भाव की शुद्धि के संदर्भ में यहाँ बातें बताई जा रही है। प्रभाव पड़ता है इस द्रव्य क्षेत्र काल भाव का भी, कैसा प्रभाव पड़ता है, क्या प्रभाव पड़ता है, कितना प्रभाव पड़ता है, ये सब बातें अभी हम करने वाले हैं आपके बीच में। जहां पर शुद्धता पूर्वक निर्विघ्न रूप से रसोई बनाई जा सके उसका नाम चौका है।
निर्विघ्नता से बनाई जा, जा सके, शुद्धता पूर्वक बनाई जा सके, उसका नाम चौका है। इस चौके में आचार शास्त्र के अनुसार पहला नंबर द्रव्य शुद्धि, दूसरा क्षेत्र शुद्धि, फिर काल शुद्धि और फिर भाव शुद्धि की आवश्यकता है। चारों शुद्धियों की स्थिति में चौका वास्तविक चौका है, अन्यथा नहीं। इसका मतलब अकेला द्रव्य शुद्ध नहीं चलेगा, क्षेत्र भी शुद्ध होना चाहिए, काल भी शुद्ध होना चाहिए और भाव भी शुद्ध होना चाहिए। द्रव्य क्षेत्र काल भाव यदि शुद्ध नहीं है तो फिर वो चौका शुद्ध नहीं है। इसलिए आप कहाँ बैठ कर के भोजन कर रहे हैं, ये बात भी उसमें बहुत महत्वपूर्ण और विचारणीय होती है। चलिए शुरू करते हैं हम लोग द्रव्य शुद्धि से। द्रव्य माने क्या है? द्रव्य माने है पदार्थ। जितनी वस्तुएं भोजन सामग्री की चौके में ले जाई जावें, भोजन सामग्री की जितनी भी वस्तुएं बाजार से आई हुई हैं और चौके में ले जाई जा रही हैं, उन्हें अपने हाथ से लाए हुए शुद्ध जल से धो लेना चाहिए। धुली हुई चीज जानी चाहिए। अरे बाजार से आती है सब्जियां, आपको मालूम है ये कोरोना के समय में आपने जिस तरह का अपनाया होगा, कोरोना के समय में आप लोगों ने जिस तरह की सावधानी रखी होगी मर्यादा के बारे में, उस तरह की सावधानी आपको रखनी चाहिए। बाहर से सामान आता था, बाजार से सब्जियां आती थी, सब्जियां आकर के बाहर गेट पर दरवाजे पर टंगी रहती थी, फिर शुद्ध जल से, गर्म पानी से, कहीं उबाल करके, कहीं उबले हुए पानी से कैसे कैसे लोग प्रयोग करते थे। वो कोरोना का समय वो भूलना नहीं चाहिए। किस लिए कि बाहर के वायरस नहीं आए, बाहर के कीटाणु नहीं आए। क्या बहुत विचार करना इन चीज़ों के बारे में, किसके हाथ लगते हैं। अरे जिस ठेले पर से आप एप्पल उठा करके लाए हो, उसी ठेले पर शूद्र हीन जाति कुल वाले, मांस मदिरा पीने वाले, गंदे हाथों से, मांसाहार के हाथों से और न मालूम किन किन चीज़ों को छुए हुए कैसे व्यक्ति उसे छू करके उस एप्पल को देख देख करके उसी ठेले पर रखी और हम ठेले पर से उठा करके ले आए और बिना धोए हमने उसको प्रयोग में लेना शुरू कर दिया। ये ठीक नहीं है। तो ये कह रहे हैं यहाँ पर अपने हाथ से, अपने हाथ से लाए हुए शुद्ध जल से धो लेना चाहिए और पहनने के कपड़े भी शुद्ध होना चाहिए। बिना धुली हुई चीज चौके में नहीं ले जानी चाहिए, बिना धुले हुए चौके में नहीं लाना चाहिए। तथा अनाज, नमक, हल्दी, धनिया, मिर्च, दाल, ये दिन का पिसा हुआ, इन सबको प्रयोग में ले रहे हैं, ये सब तो धुले हुए होने ही चाहिए। दिन का पिसा हुआ आटा, बेसन, मर्यादा युक्त मसाला, पापड़, मंगोड़ी, साग आदि सभी शुद्ध होने चाहिए। भैया दिन का पिसा हुआ होना चाहिए, रात का पिसा हुआ नहीं। कितना बोलो विवेक की बात है। आपको मालूम है पहले इस तरह की भी बात कही थी, आप भोजन दिन में करते हैं, लेकिन रात का बना हुआ भोजन दिन में करते हैं तो भी पाप है, और दिन का बना हुआ रात में करें तो भी पाप है। रात्रि का बना हुआ भोजन यदि दिन में कर रहे हैं तो भी आपको रात्रि भोजन का पाप लग रहा है। ये बातें अपन ने पीछे रात्रि भोजन वाले प्रकरण में पढ़ी थी। रात्रि में बना हुआ है भोजन, नहीं सब दिन में खा रहे हैं सब, दिन में खा रहे हैं सब। अरे नहीं, दिन में क्या खा रहे हो आप, बना हुआ तो रात का है, रात्रि भोजन का पाप लग रहा है आपको। देखिए कह रहे हैं चूल्हे में बीघी माने घुनी लकड़ी नहीं जलानी चाहिए। अब ये तो बातें पुराने ज़माने की हो गई, हम सबको मालूम है 73 वर्ष पहले लिखी गई है ये, तो बिल्कुल एग्जैक्ट डेट मिल गई अपने को, जो अपन ने कल पढ़ा था प्रकरण यहाँ कल परसों, उसमें ये बात स्पष्ट मिल गई कि ये ग्रंथ 73 ईयर्स पहले लिखा गया है। तो चूल्हे जलते थे, सबने देखे होंगे, हैं, हमने तो देखे हैं, घरों में चूल्हे जलते हुए देखे हैं। फिर चूल्हे बंद हो गए, फिर सिगड़ियाँ आ गई, फिर सिगड़ियाँ भी बंद हो गई, फिर सिगड़ी के बाद में अब स्टोव आ गए थे, फिर स्टोव के बाद में ये गैस आ गई। इस तरह से बदलता गया ना समय। चारों चीज़ें देखी है अपन लोगों ने तो, अब तो सब जगह पर गैस ही है। ये कह रहे हैं चूल्हे में भीगी माने घुनी लकड़ी नहीं जलनी चाहिए और कंडे चौके में नहीं ले जाने चाहिए। कंडे, कंडे समझ गए, गाय के गोबर को कंडे कहते हैं, क्योंकि गोबर शुद्ध नहीं होता, वह केवल बाह्य शुद्धि के काम दे सकता है, परंतु रसोई में ले जाने योग्य नहीं है। अतः आचार शास्त्र की दृष्टि से निषेध किया गया है और भीगी घुनी हुई लकड़ियों के जलाने से त्रस जीवों की हिंसा से जन्य महापाप लगता है। सारांश यह है कि भोजनशाला में भोजन बनाने के लिए जो भी सामग्री काम में लाई जावे वह सब श्रावक संप्रदाय के आचार शास्त्रानुकूल मर्यादित तथा शुद्ध होनी चाहिए। अब ये सब विचारणीय बातें हैं, अच्छी बातें हैं, अच्छी बातें हैं, होनी ही चाहिए। देखिए ये सब इन्होंने चूल्हे के संदर्भ में बात कही, आज गैस आ गई है। मैं जरूर कहना चाहूँगा गैस सिलेंडर के संदर्भ में, गैस सिलेंडर भी न मालूम कहाँ कहाँ से होकर के आया है, न मालूम किस किस के घर से आया है, न मालूम किस किस के हाथ लग करके आया है। नहीं, वही हीन जाति कुल वालों के भी जाता है, वही चांडाल के घर में भी गया है, वही गैस सिलेंडर उस जगह भी गया है जहां नॉनवेज बन रहा था, उस जगह भी जाकर के आया है। तो बराबर उस गैस सिलेंडर को जो हमारे चौके में आया है उसे धुल करके चौके में प्रयोग किया जाना चाहिए।
या तो आप व्यवस्था ऐसी करें कि वो सिलेंडर ही चौके के बाहर लगे, बाहर से पाइपलाइन इस तरह की अंदर आवे। और ये गैस की टंकी की बात कर रहा हूं मैं, क्या गैस की टंकी की बात कर रहा हूं, गैस सिलेंडर की बात कर रहा हूं, जो सिलेंडर बाहर से आ रहा है, पाइपलाइन से कनेक्शन है तब तो ठीक है, उसमें तो कुछ किया ही नहीं जा सकता है। बॉम्बे वगैरह में जहाँ यहाँ पाइपलाइन से कनेक्शन है वहाँ तो ठीक है, लेकिन गैस सिलेंडर को धोकर के ही वापर वापरना चाहिए, प्रयोग में लेना चाहिए। घर के बाहर ही धो ले उसे। यदि उस व्यक्ति के सामने अच्छा नहीं लगे तो उसे कह दे भैया तू यहाँ रख करके चला जा, बाद में हम रखवा लेंगे, और बाद में उसे पानी शुद्ध जल से उसे धो करके फिर उसे अंदर प्रवेश करावें। दो दो तीन तीन होते हैं घरों में, एक तो होता नहीं है, दो तीन होते हैं, तो एक चल रहा होता है, एक बदल जाता है, तो जो बदल करके आया है वो तो दूसरी जगह रखा रहता है, तो धुल करके रखा रहे, वो बाद में चौके में आएगा। चौके में जो जहाँ जैसी व्यवस्था हो, व्यक्तिगत देखने वाली चीज़ है, लेकिन सावधानी रखें अशुद्ध चीज का प्रवेश हमारे चौके में नहीं होवे। ये द्रव्य शुद्धि संबंधी अपन ने यहाँ बात कही है। क्षेत्र शुद्धि, जगह की बात कीजिए, जगह तो बहुत महत्वपूर्ण है, और आजकल का जमाना तो वास्तु का जमाना है, हर आदमी जगह देख रहा है किचन कौन सी दिशा में होनी चाहिए, हैं। अभी देखिए जरा ये क्या कहते हैं, पहले प्रकरण पढ़ते हैं, फिर कहीं बात आएगी तो जरूर मैं वो बात आप लोगों के बीच में रखूंगा। जहां पर रसोई बनाने का विचार हो वहां पर निम्नलिखित बातों का विचार होना चाहिए। रसोई बनाने का विचार हो, नंबर वन, रसोई घर में चंदोवा बंधा हो। वैसे तो ये बात उस जमाने की है जिस जमाने में कच्चे घर हुआ करते थे। चंदोवे की बात इसलिए भी है क्योंकि आप तो भोजन बना रहे हैं, पका रहे हैं चूल्हे पर, आपके यहाँ तो वो भगोनी रखी हुई आंच पर, और ऊपर से कोई मकड़ी आकर के आपके उस बनती हुई भगोने के अंदर गिर गई और सीज गई, उबल गई हो तो पता ही नहीं लगेगा आपको। छोटे छोटे से जीव ऊपर से गिर सकते हैं। क्या पक्के घरों के अंदर भी जितना संभव हो सके आप ध्यान रखें, ऊपर की शुद्धता का ध्यान रखें, सफाई का ध्यान रखें। मुनिराज के लिए यदि चौका लगा हुआ है, मुनिराज के लिए लगाया गया है, तो वहां जरूर चंदोवा बांधा जाएगा। यहाँ व्यक्तिगत अपने घर के लिए, अपने घर के लिए जो भोजन बन रहा है उसकी हम बात कर रहे हैं। श्रावक शुद्धता से भोजन करेगा तो मुनिराजों को शुद्धता से कराएगा भाई साहब, क्या। इसलिए श्रावक तो अपनी शुद्धता की तरफ से बात करे। कह रहे हैं यहां रसोई घर में चंदोवा बंधा हो। नंबर दो, हड्डी, मांस, चमड़ा, मृत प्राणी के शरीर, मल एवं मूत्रादि ना हो ऐसी जगह पर, क्या मल मूत्रादि ना हो, कहीं कहीं ऐसे होता है, कहीं आपको बाहर बनाना पड़ता है, आप घर से निकले हैं, कहीं बाहर आपको किसी भी जगह पर आपको भोजन बनाना पड़ रहा है, जगह देख करके भोजन बनाना पड़ रहा है। अब वहीं कहीं चमड़ा मांस तो नहीं है, गंदी जगह तो नहीं देखेंगे। अरे हाईवे पर चलते हुए भी जब आप भोजन करने के लिए कहीं जगह देखते हैं तो शुद्ध जगह देखते हैं ना, और पास में कहीं मीट की दुकान वगैरह हो तो आप क्या करेंगे? अरे नहीं यार, ये जगह सही नहीं है, यहाँ नहीं करना, यहाँ भोजन करना भी नहीं, यहाँ बैठना भी नहीं। क्षेत्र शुद्धि जरूरी है। मृत शरीर प्राणी पड़ा हो, मृत प्राणी का कोई शरीर पड़ा हुआ हो, चमड़ा पड़ा हुआ हो, मांस पड़ा हुआ हो तो भी अलर्ट। चमड़ा मांस हड्डी ऐसी चीजें भी नहीं होवे। तीन नंबर, नीच लोग नहीं हो आसपास में, वेश्या न होवे, डोम आदि का आवास न होवे। जिस जगह पर आपकी किचन है या चौका बनाया जा रहा है, डोम जानते हैं आप डोम कौन होते हैं? शमशान में मृतक लोगों का कार्य करने वाले डोम कहलाते हैं। शमशान भूमि में काम करते हैं ये लोग, डोम मृतकों का काम करते हैं, मुर्दा लोगों का काम करते हैं। वहां उन्हें जलाने के लिए, व्यवस्था करने के लिए, लकड़ियां देने के लिए उन्हें डोम कहते हैं। तो ऐसे लोगों का आवास न हो। ये बराबर मतलब आप बात सोच सकते हैं, नया मकान खरीदते समय, नया बंगला बनाते समय, खरीदते समय, कहीं शिफ्ट होते समय, कॉलोनी में शिफ्ट होते समय, बराबर आप आस पड़ोस को देख लेवें कि वहाँ कौन लोग निवास कर रहे हैं। और नंबर चार, लड़ाई झगड़ा, मारो काटो आदि शब्द न सुनाई पड़ते हों वहाँ पर, वहाँ इस तरह की बातें भी सुनाई नहीं पड़ती हों। क्षेत्र शुद्धि के संदर्भ में बातें कर रहे हैं, आसपास का वातावरण भी ठीक होना चाहिए। तात्पर्य यह है कि रसोई के क्षेत्र में सब प्रकार से देखभाल कर रसोई बनानी चाहिए। चौके में बिना पैर धोए नहीं घुसना चाहिए। क्षेत्र की शुद्धि की बात कर रहे हैं, बिना पैर धोए नहीं घुसना चाहिए, क्योंकि गली आदि में मल मूत्र आदि के पड़े रहने से अपवित्रता आ जाती है और शारीरिक अशुद्धि हो जाती है। इसलिए पैर धोने से बाह्य शुद्धि होती है तथा ऐसा होने से क्षेत्र भी माने रसोई का स्थान भी शुद्ध रहता है। हाथ पैर धोकर के रसोई में प्रवेश करें, किचन में प्रवेश करें। किचन में जा रहे हैं तो पैर धोकर के जाएं, खाना खाने के लिए बैठ रहे हैं तो हाथ पैर धोकर के बैठें, ऐसा कहना चाह रहे हैं ये। पैर ना भी धोएं आप जहां बैठे हैं, बाहर बैठे हैं, जहां भी है, माने किचन की शुद्धता के संदर्भ में बात करें, आपके पैर गंदे नहीं होने चाहिए, अशुद्धता नहीं होनी चाहिए।